Hello SGTB students, I am Rajni from Shri Guru Tegh Bahadur School, NH9 Ring Road, Sirsa. This is your maths class. Open your maths book. Students, today we will start chapter number three. आज हम Maths का चैप्टर थ्री स्टार्ट करेंगे। Chapter name is addition and subtraction up to nine. Students, पहले हमने चैप्टर्स में अप टू नाइन नंबर्स पढ़े हैं, नंबर नेम्स भी पढ़े हैं। आज हम हम जो करेंगे वो है addition and subtraction. Okay students, now we will do exercise 3.1. In first sum, count and write the correct number of and then add. आपने क्या करना है, इनको काउंट करना है। आपको यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट दिया गया है आपने उनको देख के काउंट करना है, फिर आपने स्टूडेंट्स उसका नंबर राइट करना है और फिर उन्हें ऐड करना है। लाइक हम फर्स्ट सम में देखते हैं, यहाँ पे टू चेयर्स दी गई हैं, हमने नंबर राइट किया टू। नेक्स्ट दी गई हैं two, two and two makes, two and two कितनी हो जाएंगी चेयर्स। अब हम इन्हें कैसे काउंट करते हैं, one two three four. So students यहाँ पे हमें चेयर्स दी गई हैं वन टू थ्री फोर और हमने यहाँ पे नंबर राइट कर दिया फोर। इसी तरह से नेक्स्ट में देखना है वन टू थ्री, कितने बनानास दिए गए हैं थ्री, हम यहाँ पे राइट करेंगे थ्री। नेक्स्ट में हम काउंट करते हैं वन टू थ्री फोर, हम यहाँ पे राइट करेंगे नंबर फोर। अब three and four makes, three and four कितने हो जाएंगे one two three four five six seven. हमने यहाँ पे बॉक्स में राइट करना है seven. It means three and four makes seven. Three and four कितने हो जाते हैं सेवन। ऐसे आपने इनको ऐड करना है। And in next second sum add one and write the number in the boxes. Students हमें यहाँ पे नंबर दिया गया, हमने उसमें वन ऐड करना है एंड बॉक्स में नंबर राइट करना है। स्टूडेंट्स बेटा जब भी हम किसी नंबर में वन ऐड करते हैं then क्या होता है, हमने उसका जस्ट आफ्टर नंबर राइट करना होता है। जैसे कि हम इसमें देखते हैं कि यहाँ पे हमें नंबर दिया गया है four. When we add one to a number we get the number just after that. अगर हम किसी भी नंबर में वन ऐड कर रहे हैं तो हमें जो नंबर मिलेगा, आंसर जो आएगा वो उसका जस्ट आफ्टर नंबर होगा। जैसे कि नंबर फोर में वन ऐड कर रहे हैं, नंबर आया फाइव, तो ये नंबर फाइव क्या है, फोर का आफ्टर, मीन्स फोर के बाद वाली संख्या। इसी तरह यहाँ पे हम नंबर फोर में वन ऐड कर रहे हैं, नंबर फाइव, फाइव में वन ऐड करेंगे, फाइव का just after number six. Next है नंबर टू, टू में वन ऐड करेंगे तो नंबर यहाँ पे क्या आएगा थ्री, क्योंकि थ्री जो है वो नंबर टू का आफ्टर नंबर है, टू के बाद आता है थ्री।
Okay students, and next sum number three, add zero and write the number in the boxes. अब इसमें हमने जीरो ऐड करनी है और बॉक्सेस में आंसर राइट करना है। जब स्टूडेंट्स हम जीरो ऐड करते हैं, when we add zero to a number we get the same number. हमारे पास नंबर सेम रहता है। अब यहाँ पे नंबर है फाइव, अब फाइव में हम जीरो ऐड कर रहे हैं, जीरो मीन्स जीरो की वैल्यू ना के बराबर है, जीरो मीन्स कुछ भी नहीं है, तो नंबर क्या रहेगा स्टूडेंट्स, नंबर सेम का सेम रहेगा, यहाँ पे फाइव ही आएगा। ऐसे ही अब यहाँ पे हमें दिया गया है टू में जीरो ऐड करना है, तो क्या नंबर रहेगा, टू नंबर रहेगा, सेम रहेगा। नेक्स्ट नाइन में जीरो ऐड करना है तो नंबर नाइन ही रहेगा। नेक्स्ट है नंबर वन, वन में जीरो ऐड करेंगे तो नंबर क्या रहेगा, वन, सेम नंबर आएगा। So okay students, in this way you will do exercise three point one in your book. Okay बेटा, आपने एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन अपनी मैथ्स की बुक पर करनी है। Okay, thank you students.